अब हम इस वीडियो में बाइनोमियल एक्सपेंशन के पावर्स और Coefficients को डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर a प्लस बी की पावर वन को कुछ इस प्रकार लिखा गया है, जिसमें हम देख सकते हैं a की जो पावर है वो लेफ्ट टू राइट जाने पर एक से घटकर जीरो हो जाती है। And since a plus B की पावर वन है, मतलब a की पावर वन से घटना स्टार्ट करती है और जीरो हो जाती है। अब यदि हम a प्लस बी के होल स्क्वायर के एक्सपेंशन में भी a की पावर को ऑब्जर्व करें तो हम देख सकते हैं a की पावर लेफ्ट से राइट जाने पर दो से घटकर एक और एक से घटकर जीरो हो जाती है। यानी कि a प्लस बी के होल स्क्वायर में a की पावर दो से स्टार्ट होती है और जीरो तक जाती है। इसी प्रकार a प्लस बी के होल क्यूब के एक्सपेंशन में हमें सेम थिंग देखने को मिलती है, जहां a की पावर तीन से घटना स्टार्ट करती है और एक एक करके घटती चली जाती है। यहाँ a plus B whole power three है, मतलब a की पावर थ्री से घटकर टू, टू से घटकर वन और वन से घटकर जीरो हो जाती है। अब यदि हम a प्लस बी के पावर फोर के एक्सपेंशन की बात करें तो इसके एक्सपेंशन में भी वही पैटर्न देखने को मिलता है, जहां a की पावर चार से एक एक करके घटती हुई तीन, फिर दो, फिर एक और फिर फाइनली जीरो हो जाती है। तो अब हम यहां से ये कंक्लूड कर सकते हैं, किसी भी एक्सपेंशन में a की पावर a प्लस बी के इंडेक्स की बराबर वैल्यू से एक एक करके घटना स्टार्ट होती है एंड फाइनली जीरो हो जाती है। तो हमने अभी तक a के पावर की तो बात कर ली, आइए अब हम b की पावर पर फोकस करते हैं। यहाँ b की जो पावर है वो जीरो से एक बढ़कर एक हो जाती है, क्योंकि a प्लस बी का इंडेक्स एक है। यहाँ b की पावर जीरो से एक और एक से दो हो जाती है, क्योंकि a प्लस बी का इंडेक्स दो है, मतलब b की मैक्सिमम पावर दो तक जाएगी। इसी प्रकार a प्लस बी के होल क्यूब में भी b की पावर जीरो से स्टार्ट होती है और एक एक बढ़ती हुई तीन तक चली जाती है, क्योंकि a प्लस बी की पावर थ्री है। यहां भी a plus B whole power four में b की पावर जीरो से एक एक बढ़ती हुई चार तक जाती है, जो कि a प्लस बी का इंडेक्स है।
तो स्टूडेंट्स, हम यहाँ से ये देख सकते हैं ईच एक्सपेंशन में लेफ्ट टू राइट मूव करने पर b की पावर एक से इंक्रीज करती है और a और b पर मैक्सिमम पावर जो है वह a plus B के होल पावर के बराबर होती है, यानी कि इंडेक्स के बराबर होती है। आइए अब एक और ऑब्जर्वेशन की बात करते हैं। यहाँ a plus B के एक्सपेंशन के हर एक टर्म की बात करें तो a और b के पावर्स का सम वन प्लस ज़ीरो ये zero plus one equal to one मिलता है, जो कि a plus B के इंडेक्स के इक्वल है। A plus B के होल पावर टू के ईच टर्म में अगर a और b के पावर का सम हम कैलकुलेट करें तो two plus zero, one plus one और zero plus two is equal to two ही मिलता है, जो कि a plus B के इंडेक्स के बराबर है। इसी प्रकार a plus B की होल पावर थ्री के ईच टर्म को नोटिस करें तो हम पाते हैं a और b के पावर्स का सम भी तीन के बराबर ही मिलता है। सिमिलरली a plus B के होल पावर फोर में भी प्रत्येक टर्म में a और b के पावर्स का सम फोर के बराबर मिलता है, जो कि a plus B की इंडेक्स के बराबर है। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि अगर a plus B की होल पावर n होगी तो इसके एक्सपेंशन के प्रत्येक टर्म में a और b के पावर्स का सम भी n होगा। तो अब तक हमने a के पावर्स की बात कर ली है, जो कि किसी भी एक्सपेंशन में लेफ्ट टू राइट मूव करने पर a plus B के इंडेक्स के बराबर वैल्यू से एक एक डिक्रीज होती हुई ज़ीरो तक जाती है। इसी प्रकार हम b की पावर की भी बात कर चुके हैं एंड b की power left to right move करने पर ज़ीरो से स्टार्ट होकर एक एक डिजिट से इंक्रीज करती हुई a plus B के इंडेक्स के बराबर वैल्यू तक जाती है।